आज मैं लेकर आई हूँ तीन तरह की लस्सी की recipe. इसे आप बहुत ही आसानी से मिनटों में बना सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इस लस्सी को व्रत में बना सकते हैं। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहली recipe है Mango lassi. ग्राइंडर जार में लगभग तीन चौथाई cup, एक cup से थोड़ा सा कम दही ले लेंगे। कोशिश करिएगा थोड़ी गाढ़ी और फ्रेश दही लीजिएगा। अब इसमें दो कटे हुए आम डाल देंगे। ये वज़न में लगभग 300 ग्राम है। फ्रेश Mango ना हो तो इसकी जगह फ्रोज़न Mango का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें चीनी ऐड करेंगे। आम ऑलरेडी थोड़ा मीठा होता है तो उस हिसाब से चीनी ऐड करिएगा। ज़्यादा आपको मीठा पसंद हो आप उस हिसाब से इसमें चीनी ऐड कर लीजिएगा। अब इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा लस्सी का। इलायची पाउडर ना हो तो स्किप कर सकते हैं। अब इन सभी को ब्लेंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ग्राइंडर जार नहीं चलाइएगा, बस जो आम है ना वो अच्छे से पिस जाए इतना ही चलाइएगा। और इसी के साथ सारी चीज़ें अच्छे से पिस गई, हमारा Mango lassi बिल्कुल रेडी। इसे सर्व कर लेते हैं। इसे ग्लास में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं लस्सी कितनी गाढ़ी बनी है। अब इसे डेकोरेट कर लेंगे। इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ता और बादाम रख देंगे। आप चाहें तो इसकी जगह थोड़ा सा बारीक कटा हुआ आम भी रख सकते हैं। आम पसंद है तो Mango lassi ज़रूर ट्राई करें। नेक्स्ट recipe है banana lassi. ग्राइंडर जार में लगभग तीन चौथाई cup दही ले लेंगे। ये वज़न में लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम है। अब इसमें एक बनाना को कट करके डाल देंगे। कोशिश करिएगा फ्रेश बनाना ही लीजिएगा। आप चाहें तो इसमें थोड़े से भिगोए हुए बादाम या फिर काजू भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें चीनी ऐड करेंगे। ध्यान रखिएगा बनाना भी मीठा होता है तो हिसाब से चीनी ऐड करिएगा। इसे भी अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे जब तक जो बनाना है वो पिस ना जाए। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है, banana lassi बिल्कुल रेडी है। अब इसे भी सर्व कर लेते हैं। इस शेक को भी हम ग्लास में निकाल लेंगे और इसके ऊपर भी थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स रख देंगे और इसे डेकोरेट कर लेंगे। लस्सी में ड्राई फ्रूट का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। ठंडी ठंडी सर्व करें banana lassi को, आपको बहुत पसंद आएगी ये। नेक्स्ट recipe है Kesar Pista Lassi. ग्राइंडर जार में तीन चौथाई cup दही ले लेंगे। अब इसमें केसर दूध ऐड करेंगे। केसर के कुछ धागों को थोड़े से दूध में आधे घंटे के लिए भिगोकर छोड़ दें। समय ना हो तो आप केसर का इस्तेमाल डायरेक्टली भी कर सकते हैं। अब इसमें आधे घंटे के लिए दूध में भिगोई हुई पिस्ता डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें पिस्ता को बिना भिगोए डायरेक्टली भी ऐड कर सकते हैं। भिगोने से क्या होता है ना, पिस्ता अच्छे से फूल जाती है, बिल्कुल बारीक पिसती है। जिस दूध में भिगाया था ना पिस्ता को, उस दूध को भी इसमें डाल देंगे। आप पिस्ता को दूध की जगह पानी में भिगो सकते हैं। अब इसमें स्वाद अनुसार चीनी ऐड करेंगे और इन सभी को अच्छे से पीस लेंगे।
और इसी के साथ Kesar Pista lassi बिल्कुल रेडी है। अब इसे भी ग्लास में निकाल लेंगे। आपको बिल्कुल ठंडी लस्सी चाहिए तो आप ग्लास में थोड़े से आइस क्यूब डाल दें। इसे भी डेकोरेट कर लेते हैं। इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ता रख देंगे। घर में कम खर्च में आसानी से बनाएँ फ्लेवर्ड लस्सी। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।